Hello friends, welcome back to my channel fashion illustration Hindi. आज हम Basic bodice block बनाना सीखेंगे पेपर पैटर्न पे। तो आप ध्यान से देखिए और सीखिए कि किस तरीके से मैं बहुत ही आसान तरीके से आपको Basic bodice block बनाना सिखाने वाली हूँ। तो सबसे पहले हमने एक चार्ट पेपर लिया है। आप कोई भी ब्राउन पेपर भी ले सकते हैं या कोई और पेपर लेना चाहते हैं वो भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने वाइट पेपर इसलिए लिया है ताकि आपको अच्छे से विजिबल हो, आप अच्छे से देख पाएँ कि मैं क्या आ, कितना मान कितना ले रही हूँ मेज़रमेंट। तो देखिए, सबसे पहले मैंने क्या किया है, एक इंच का हमने पहले नीचे मार्जिन दिया है और साइड में भी एक इंच का मार्जिन दिया है। अब हमने अपनी लेंथ ली है। जो लेंथ है हमारी फ्रंट की Bodice block की वो है सेवनटीन एंड हाफ, मतलब साढ़े सत्रह, और ये हम थर्टी फोर बस्ट के साइज़ का बना रहे हैं। तो सबसे पहले लेंथ लेने के बाद हमने वेस्ट ली है। वेस्ट हमारी है टेन इंचेस। तो जो वेस्ट है, अब हम इन पे मार्किंग करेंगे हम चारों तरफ। देखिए, ध्यान से देखिए किस तरीके से मैं मार्किंग कर रही हूँ। इधर भी हम साढ़े सत्रह ही लेंगे और ऊपर भी हम दस इंच ही लेंगे। तो साढ़े सत्रह बाय दस का हमने एक बॉक्स बना दिया है और ए बी सी और डी हमने इसके नाम दे दिए हैं। अब हमारा जो फ्रंट है, Center फ्रंट जो है हमारा, वो दिया है साढ़े चौदह इंच। उसके बाद हमने ई एक मार्क कर दिया है, साढ़े चौदह हमने नीचे से लिया है। अब हमने सी और ई को मेज़र किया तो थ्री इंच आ रहा है। थ्री इंच में से अब हम वन एट्थ माइनस करेंगे और सी और एफ जो नेक की जो हमारी विड्थ है वो लेंगे। अब हम इस पर एफ और ई को जॉइंट करेंगे फ्रेंच कर्व के सहायता से, ताकि एकदम राउंड शेप आए नेक का। अब हम ई और डी का मिड पॉइंट लेंगे। साढ़े चौदह है, साढ़े चौदह का जब हम हाथ हाफ करेंगे तो हमारा सेवन पॉइंट टू फाइव आएगा। उसके बाद हमने एक princess line ले लिया है। ये princess लाइन के लिए हम थ्री इंच और थ्री फोर्थ इंच एक्स्ट्रा जाएंगे और मार्क कर देंगे। जी और एच हमने इसका नाम दिया है, ये देखिए। अब ऐसे ही हम नीचे पॉइंट लगाएंगे थ्री और थ्री पॉइंट फाइव फोर पे। कहने का मतलब है फोर इंच से ये वन फोर्थ इंच कम होगा। और अब हम एक एक इंच दोनों तरफ पे मार्जिन देंगे। डार्ट का जो इनटेक है वो एक एक इंच का रहेगा और इनका नाम देंगे हम आई, जे और के, और इनको हमने सीधा एच से मिला दिया है।
अब हम क्या करेंगे, जो हमारा जो फ्रंट का वेस्ट दिया हुआ है उसमें से हम डी और जे को माइनस कर देंगे, मतलब टू इंच और थ्री फोर्थ इंच हम उसमें से माइनस कर देंगे तो हमारा आएगा four inch plus one eighth inch. तो वो हम मार्क करके एल तक पॉइंट लगा देंगे एल तक। उसके बाद हमारा जो आर्म तक वे जो दिया हुआ है length, arm to waist length, वो हमारा एट इंच है, एट इंच पे मार्क करेंगे। उसके बाद एम पॉइंट आ जाएगा हमारा, एम से एम वन तक जाएंगे हम टू पॉइंट फाइव, ढाई इंच जाएंगे और ढाई इंच ही हम सीधा जाएंगे। ये देखिए अभी हमने इसको जॉइंट कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा शोल्डर टू वेस्ट लेंथ दिया हुआ है वो दिया है चौदह इंच और प्लस थ्री फोर्थ इंच, उस पर मार्क करेंगे तो एन पॉइंट आएगा हमारा। एन हमने लगा दिया निशान, एन से एन वन तक हम आएंगे हॉरिजॉन्टल वे में तो हाफ इंच आएंगे और एन वन नाम उसका देंगे हम। उसके बाद एन वन को एफ तक हमने जॉइंट किया है। उसके बाद हमें क्या करना है, शोल्डर का हाफ करना है। शोल्डर हमारा फाइव इंच दिया हुआ है, मैं सारा मेज़रमेंट आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। अब एफ से एफ वन तक जाएंगे हम, फाइव इंच का आधा मतलब पाँच का आधा जाएंगे, ढाई आएगा। ऐसे ही हमें एन से ओ तक जाना है ढाई इंच और उसके बाद ओ और पी को, ओ और एफ को एच से जॉइंट कर देना है। ये देखिए ये हमारी डाट का इंटेक आ जाएगा। अब उसके बाद ये हमारा फ्रंट तैयार हो गया है। इसके बाद बैक पे जाएंगे। बैक के लिए हम जो हमारा एम वाला जो लाइन है वो एकदम हॉरिजॉन्टल वे में पूरा जॉइंट कर देंगे टेन इंच तक। टेन जैसे हमने फ्रंट के लिए लिया था वैसे ही हम बैक के लिए भी जो उसका विड्थ रखेंगे टेन रखेंगे, लेकिन जो हमें लेंथ रखनी है वो रखनी है हमें sixteen plus three fourth inch, मतलब सत्रह से थोड़ा सा कम रखना है। वो फ्रंट का हमारा साढ़े सत्रह था और हमने ये वाई और जेड नाम दे दिया है। इसके बाद हम वाई से एक्स तक जाएंगे, जितना हम सी से एफ तक गए थे उतना ही हम वाई से एक्स तक जाएंगे और एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करेंगे। इसके बाद हमें एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ करना है। ये हमें जाना है वन इंच से थोड़ा सा कम, सेवन एट्थ इंच तक, और मार्क कर देंगे। एक्स और डब्ल्यू इसका नाम दे देंगे। इसके बाद फ्रेंच कर्व से इसका शेपिंग करेंगे नेक का। ये हमारा बैक का नेक है। तो देखिए इसके बाद हम क्या करेंगे, वाई और जेड जो हमारा मेज़रमेंट है टोटल उसका हम चौथा हिस्सा निकालेंगे और वाई से हम नीचे आएंगे। जो भी हमारा चौथा हिस्सा आ रहा है हमारा आ रहा है फोर इंच और वन एट्थ इंच प्लस। तो इसके बाद हमने एक पॉइंट दे दिया है और वहाँ से एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर दी है। ये लाइन हमने ली है सेवन इंच की, क्योंकि हमारा जो shoulder blade दिया हुआ है बैक वो दिया हुआ है सेवन इंचेस। तो क्यू इसका नाम दे देंगे और क्यू से क्यू वन तक आएंगे हम नीचे डाउन वन इंच।
उसके बाद हमें डब्ल्यू को एन तक एक लाइन ड्रॉ कर देंगे हम, डायगोनल लाइन आएगा ये। और जैसे हमने फ्रंट के शोल्डर के लिए किया था वैसे ही हम बैक के शोल्डर के लिए करेंगे। पहले हमने ढाई इंच लिया था, अब हमें ढाई इंच के साथ वन एट्थ प्लस करना है इसमें। ध्यान से देखिए, ढाई इंच और वन एट्थ लेने के बाद डब्ल्यू से पी वन तक, पी तक जो आएगा हमारा मार्क करेंगे। उसके बाद थ्री फोर्थ इंच और जाएंगे, डार्ट का इंटेक देंगे, पी वन लेंगे, उसके बाद फिर से ढाई इंच जाएंगे और प्लस वन एट्थ, और उसके बाद पी टू आ जाएगा हमारा। ये सारे पॉइंट्स हमें लगा देने हैं। उसके बाद वापस से आप नीचे आएंगे वेस्ट पे, और जो डार्ट का जो princess line का हमें दिया हुआ है बैक के लिए, वो दिया हुआ है ढाई इंच और वन एट्थ इंच, तो उस पर मार्क करेंगे। यू आएगा, यू के बाद हमें वन इंच और जाना है, फिर से वन इंच जाना है और इनके नाम दे देने हैं हमें you, we और टी। जो सेंटर पॉइंट है वो टी है, तो जेड से और टी तक का जितना भी मेजरमेंट आएगा उतना ही आप ऊपर लेंगे और सीधी एक लाइन ड्रॉ कर देंगे, वर्टिकल लाइन। ये देखिए, ये हमारी डार्ट का इंटेक आ गया है। ऊपर हमें मार्क कर देना है एस। अब उसके बाद पी को एस से ज्वाइन करेंगे। जो हमारा जो shoulder blade था सेवन, जो हमने आर से क्यू तक लाइन ड्रॉ की थी, वहाँ पे वन इंच ऊपर जाएंगे और एक डार्ट ड्रॉ कर देंगे पी वन तक। इसके बाद हमें फ्रेंच कर्व से क्यू वन को एम से और पी थ्री से मिलाते हुए आर्म होल का शेप दे देना है। देखिए, उसके बाद जो हमारा बैक वेस्ट है, जो हमारा बैक वो है nine plus one eighth inch, तो हम जेड से एल वन तक ड्रॉ करेंगे पॉइंट एक और इसको जॉइंट कर देंगे। ये देखिए, इसको मार्क कर दिया हमने। ये हमारा बैक आ गया है, ये हमारा फ्रंट है। अब आगे इसकी कटिंग देखते हैं कि कटिंग किस तरीके से करनी है। अगर आपको लगे इसमें कुछ पूछना है, आपके आपके कोई क्वेश्चंस हैं, तो आप मेरे को कमेंट में ज़रूर कर सकते हैं क्वेश्चंस, मैं उनका आंसर ज़रूर दूंगी आपको। तो देखिए, सबसे पहले हम इसका सेंटर कट करेंगे। इसका फोल्ड करेंगे, जो सेंटर लाइन है हमारी, ये हमने वन इंच एक्स्ट्रा लिया था, इसको फोल्ड कर देंगे।
अब जो हमारी डार्ट है उसको देखो पॉइंट से पॉइंट मिला के किस तरीके से कट करना है वो ध्यान से देखिए। यही मेन चीज़ है कि आपको कटिंग कैसे करनी है डार्ट की, इसीलिए हमें ऊपर और नीचे थोड़ा एक्स्ट्रा रखना होता है मार्जिन। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए मेरी वीडियो को, प्लीज़ शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। तो देखिए ये आर्महोल कटिंग हो गया है। ये साइड से हमने वन इंच का जो हमारा मार्जिन था वो कट कर दिया है एक्स्ट्रा। अब ये देखिए कि इसको जो हमारी ऊपर और नीचे लाइन हो रही है उससे एक ही लाइन से कट करना है, सीधे ले जाते हुए आपको नीचे टेढ़ा मेढ़ा कट नहीं करना। आप स्केल से एक सीधी लाइन भी ड्रॉ कर सकते हैं अगर आप डायरेक्ट नहीं काटना चाहते हैं तो। तो देखिए ये फ्रंट की कटिंग हो गई है। अब इसी तरीके से हम इसके बैक की कटिंग करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा Bodice block बन के तैयार हो गया है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अगर।